हेलो दोस्तो वेलकम बैक टो मैं यूटीव चैनल स्ट्वाट लेडिल गार्डन में और आज हम आपको पौधो की रिपोर्टिंग के बारे बता रही हूं मैं क्यूंकि महांसुन तो आई गया है लगबग सभी कहां बारिश होने ही शुरू हो गई है तो आप भी इस टाइम प बारे गारे प्लस्ति का हो या मिट्टि वर्ला हो या पिर आपने कोई SBG कांटेनर लिया हो तो इसमें यह मैंने इसे मात्रा ही मैंने ली है इसमें तो आप भी ऐसे ही मिट्टी तियार कीजिएगा जिससे यह आपको पौदो जल्दी ग्रो हो जाएंगे क्योंकि कटिंग के इसाफ सी भी आप लगा सकते हैं या फिर जिनकी एरियल रूट्स आती हैं आप उन प्लांट क यह बहुत ही अच्छा होता है यह अ नगा रहे हैं यह यह सबताब कर रहे हैं तो इक बज़ाए में डबल कंटेनर में से लागा हुँ तो उसके लिए मैं ने दोनों में ही तो आपको वीडियो कैसी लगते है प्रीज जरूर बताईए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा मैं आगे और वीडियो ऐसी लगाती रहती हूं तो यह हमने छोटी सी जो है ब्रांच इसमें निकल गई है जिसमें जड़ भी है तो यह जल्दी ग्रो भी हो जाएगी जिसमें अगर जड़ है या एरियल रूट जिसमें आती ह है कि 12 या 15 तारिक तक आहीं जाएगा सभी कहां तो आप भी फ्रेंड्स अपने गमलों की मिट्टी चेंज कर सकते हैं यह टाइम पर और पौदो को रीपॉर्ट भी कर सकते हैं पौदो को रीपॉर्ट करना इस टाइम पर बिल्कुल ना बोला है जो मिट्टी आमने काफे ट और शोड़u ना जान से लिए श्यांस Dani जहीं जाता रहते हैं क्विक के इसमें काफी होती है और और अचे से रूट वाला पार्ट लगाते हैं तो ऊसमें जाद रहते हैं पिर चाहें आप कैसा बी प्लैंट लगा रहा है हूं लिकbn के मड़ान में ब्हीं और एसा ही रप यह काफे टाइम से मैंने चेंज भी नहीं किया था तो मैंने सुचा इसको भी चेंज कर दिया जाए और यह भी सिंगोनिया का ही ब्लांट है जो कि ग्रीन वाला है तो इसकी पत्यां थोड़ी सी जल भी गए थी चुकि गर्मी अभी पीछे काफी जादा पड़ रही थी तो फ बाकी स्टेम है मैं उन्हें अलग कर रही हूं अंभी अपने प्लांट के जो खराब पत्यां उन्हें हटा दीजिए और जो सूखा गंटेरा जो हम रखते होंगे प्लांट जो भी लगाते हैं उनके पास होता ही होगा तो अपनी सूखी पत्या उसमें डाल दीजिए इनको ने भी अफिगते गामतयां बेलकुल बहुती कामाथी, व्लांट के उतैकर था मुंप्चे उपलाइन कहला है – उन्हें इसमें काफी बेबी ब्लाइन बीव हो रहे हैं चुकि मांसुन आ जाता है तो इसी टाइम पर बहुत ज़्ब बहुत जादा अच्छे से ग्रो हो जाते हैं तो आपके भी पहुदों सलगाल लिया चोकी रुट बाउंट्स दो पूरा का पूरा बॉक्स एक तम से निकल कर आ गया है बाहर में देख रहे ह 30 का क्याँ भी इसमेन रुट बाउंट भाउन बहुत दो जाथ और KY तो चारी दिखा रही है है विच्राइआ के वेटिव न इमें कि उधिन साफ कर रही हूं पूरी जव्ट्रोड़ो को और जो भी जूप्टे पूरी चोटे भी रहे छोटे इंधिक नगता हैं उन्हें सभी को सेपरेट कर गए जो की सहले बहुत सारे बन जाते तो मैं वह प्रांट धरियंगे चोपि नहीं। से एक के बाद ञटार सारी निकल जाते हैं तो ये उसे बहुत सारे प्रांट में कर लेते हैं लगता है तो बहुत अच्छा लगता है फुरा घ्रीन तो मैंने इसकी जड़े पूरा अच्छा से जाड़ लिए और जब भी आपार घ्रीपारक्स्मेट चार बजे में तक बादम ही कीजिए उस टाइम हलकी दूप है और इसकी जड़े आपको दीख रही होगी बहुत जादा एक दूसरे सब बंदी होई है तो इसमें काफी अच्छा सेपरेट कर भी पा रहे हैं लेकिन थोड़ा मुश्किल भी हो रहा है इसे बहुत ही आराम से कीजिएगा जिससे की यह ज िए ज Любा गदूँकी और बाकी जो में जो होगा पार्थ मैं उसे इलग कर दूकी बीच में सारी पार्ट निकल sino का बाएंगा हूं गये बागी मैं पूरी कोशिश कर रही हूं निकालने की न तो जितनी बार्ट निकलन रही है तो जो मुझे एक साथ थोड़े जाद ही चाहि जो कि हमारा फंगिसाइड का भी काम करेगा और ये मिट्टी को काफी हल्किया भी बना देता है अगर राक नहीं भी है तो आप इसमें रेत का इस्तमाल कर सकते हैं चुकि आपके लिए ड्रेनेज के लिए काफी अच्छा रहेगा जो कि पानी नहीं रुके पौदों को ऐसा ही रखिएगा क्योंकि पारिश में की टाइम पर इतना पानी आ जाता है कि हम इसको निकाल नहीं पाते हैं और पानी सूप भी नहीं पाता है तो सोईल को ऐसे ही तैयार कीजिएगा जिसमें कि आपकी मिट्टी जल्दी से पानी को ड्रेन करता है और ये मैंने चोटे-चोटे गमले थे सिमेंट के तो मैंने इसमें ऊपर ये कंकर रख दिया है जहांकि ट्रेनेज होला है और उपर से में इसमें सोईल मिक्षर डाल देती हूं सोईल मिक्षर आप ऐसे ही बनाईएगा जो की पौदों के लिए बहुत अच्छा रहे और तो और ये ग्रोख होने में जा क काफी जल्दी हेल्प भी कर देगा बात में भले ही आप इसे अलग से ट्रांसफर कर सकते हैं एंड आप जा मांसून तो आप चेंज कर सकते हैं अधरवाइस आप ग्रोख करने के लिए ऐसे ही मिट्टी का यूज कीजिएगा बहले आप प्लास्टिक के कंडेनर में ही क्यों लगा रहे हैं तो फ्रेंड ऐसे ही मैंने आप बहुत सारे गबले तैयार कर लिए थे इसके लिए और यह जो टीन का वही था बॉक्स यह मैं सेम थोड़ा सा इसमें भी भर रही हूं चुकि और ज्यादा गबले हैं भी नहीं तो थोड़े ही हैं तो मैंने इसमें ही चोटी- दबा दिए जिससे कि स्टैंड हो जाए तो फ्रेंड्स इसमें जादा कुछ करने की जरूवत नहीं है बहुत ही एजी लिए ग्रो हो जाता है प्लांट वैसे भी कटिंग से भी निपस एक आपको जड़ वाला पोर्शन चाहिए होता है जो की नौड पर होता है तो यह प्ल से ग्रो भी हो जाएगा चुगी में पार्ट था इसका तो जो इसमें मैंने इसे भी हलका जड़ से दबा दिया है अच्छे से और जो यह दो तिन स्टैम है वस यही निकल रही है तो मिट्टी में अच्छे से दबाईएगा इसे और सोयल मिक्षर आपका देखी रहा होगा यह काफी मलब फरी फरी सा है बहुत ही सॉफ्ट है जो कि हलके से ही यह दब रहा है तो आप अराम से इसको दबाईए अच्छे से और इसमें अच्छे से ही वाटरिंग कीजिएगा जो कि जड़ो को हम ना करें और एजी लिए आपकी ब्रांच जो है वो ग्रो कर जाएए त और वीजो को गतने का या फिर कटिंग से कैसे काने की सी प्लांट को मैं आगे और भी विडियो लाती gी तो फिरन्स प्लीज लाइक कर दीगा ऑर च्चनल को सब्सक्राइब कर दीजिए कोई भी क्मेंट करना हो तो START finger में जरूर कीजेगा ञें यह सारे प्लांट अ तो जब भी कटिंग लगाएं या फिर कोई भी ऐसा एरियल प्रांट लगाएं तो उसे थोड़ी दिर प्लांट को वाटर में जरूर रख दीजिए जिससे ठीक हो जाए और अब उसी प्लांप वादानिकों मैं अलका इसमें छुड़क रही हूं जोगि पानी कभी आप प्ला दीसरा फ्रांट भी तैयार हो गया तो इसमें जो है जो में प्लांट से तरह वाला प्लांट तो ऑगया है तो यह बहुत ही अच्छा ओगया है और फीडियो पसंदाओ लाई कर दीजिए